स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास बारह के भौतिक विज्ञान में आज हम लोग पढ़ेंगे अग्रगामी क्या होता है और पश्चगामी क्या होता है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो अग्रगामी का मतलब अग्र मने आगे, गामी मने रास्ता, पथ उसको बोला जाता है। गामी मतलब क्या कहा जाएगा? पथ, पथ मतलब रास्ता। तो अग्रगामी क्या होता है? तो अग्रगामी का मतलब होता है कि कुछ परिपथ में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही धारा का मान अधिकतम हो जाता है। तो क्या कहा जाता है कि धारा जो है वोल्टेज से क्या है? अधिकतम है। अग्रगामी मतलब क्या? आगे। तो यहाँ पर इसकी परिभाषा अगर लिखना चाहे तो इसकी परिभाषा को अपने कॉपी में आपसे विद्यार्थी नोट करते चलिएगा कि कुछ परिपथ में, कुछ परिपथ में, कुछ परिपथ में में वोल्टेज के, कुछ परिपथ में वोल्टेज के, वोल्टेज के, वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, अधिकतम होने से पहले, अधिकतम होने से पहले, से पहले, अधिकतम होने से पहले धारा का मान क्या हो जाए? धारा का मान अधिकतम हो जाता है। धारा का मान अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है। तो तब कहा जाता है, तब कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है कि, कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से क्या है? अग्रगामी है। धारा वोल्टेज से, वोल्टेज से क्या है? अग्रगामी है, अग्रगामी है, तो समझ में आ गया होगा कि कुछ परिपथ में जो है वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही किसका मान अधिकतम हो जाए, धारा का मान अधिकतम हो जाता है। तब कहा जाता है कि जो धारा है वो वोल्टेज से क्या है, अग्रगामी होता है। तो अब यहाँ ग्राफ से सीख लेंगे कि यहाँ पर अग्रगामी कैसे बनता है। तो यहाँ पर जो है ग्राफ कैसे बनाया जाएगा। तो यहाँ से जो इसका मूल बिंदु होता है, अगर मूल बिंदु से ऐसे आकर के धारा जो है प्रत्यावर्ती धारा जो है जा रहा है, और तो यहाँ पर जो है यह धारा हो गया, वोल्टेज हो जाएगा। यह जो ग्राफ खींचा गया क्या है, वोल्टेज है, और ये वोल्टेज से ऊपर जो देख रहे हैं यहाँ से जो है धारा का मान क्या हो गया, अधिकतम हो रहा है। मतलब यहाँ पर दो जो ग्राफ में जब खींचा जाएगा तो याद रखिए कि इसमें कितने खींचना है, इसमें दो खींचना रहता है। तो एक जो है आई है, यह वाला क्या है, आई है, और यह वाला क्या है, भी है। कैसे ये पता चला कि कौन आई है और कौन क्या है, भी है। तो यहाँ पर चित्र देखने से पता चल जा रहा है कि आई का मान क्या है, आगे है। किससे आगे है, भी से जो है आगे है। तो यहाँ पर क्या लिखा गया, अग्रगामी मतलब क्या है कि कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही धारा का मान क्या हो जाए, अधिकतम हो जाता है। तब क्या कहा जाता है कि जो है वोल्टेज जो है, जो धारा, ध्यान दीजिए, तो धारा जो है वोल्टेज से क्या है, अग्र है, माने अग्र माने क्या है, आगे है, मतलब ये ऊपर जो है तो आगे माना जाता है, ठीक ना। या अग्रगामी, ऊपर ऊपर वाले को अग्रगामी और नीचे वालों को क्या कहते हैं, पश्चगामी कहा जाता है। तो अग्रगामी जो है समझ में आ गया होगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस परिभाषा को और यह जो ग्राफ जो खींचा गया है इसे अपने कॉपी में जरूर क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे पश्चगामी। अब यहाँ पश्चगामी क्या होता है, पश्चगामी का मतलब क्या होता है, पीछे, और अगर अग्रगामी का मतलब क्या होता है, आगे। तो आगे का मतलब ये ऊपर चलना, और पश्चगामी मतलब क्या होता है, नीचे होना। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे कि वोल्टेज से कुछ परिपथों में वोल्टेज के जो है अधिकतम होने से पहले के बाद धारा का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। तो इसमें जो क्या था, धारा अधिकतम था, और इसमें क्या हो जाएगा, वोल्टेज अधिकतम रहेगा और धारा जो रहेगा वह क्या रहेगा, न्यूनतम रहेगा। तो अब इसका भी परिभाषा जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिए कि कुछ परिपथों में, कुछ परिपथों में, परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, अधिकतम यानी कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने के बाद, होने के बाद धारा का मान, होने के बाद कुछ समय बाद, कुछ समय बाद, कुछ समय बाद धारा का मान, धारा का मान मान अधिकतम होता है। धारा का मान क्या होता है? अधिकतम होता है। धारा का मान अधिकतम होता है, तब कहा जाता है, तब कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से पक्षगामी है। तब कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से क्या है? पक्षगामी है। धारा वोल्टेज से क्या है? पक्षगामी है, पक्षगामी है। तो अब इसके बारे में भी हम लोग समझ लेंगे। कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने के बाद, मतलब वोल्टेज पहले अधिक होगा तब उसके बाद जो है धारा का मान अधिकतम होता है। तब कहा जाता है जो धारा होता है वह वोल्टेज से क्या होता है? पक्षगामी होता है। अब यहाँ ग्राफ से सीख लेंगे। अब यहाँ ग्राफ जब खींचेंगे तो यहाँ जो ग्राफ यह खींचा जाएगा, अगर यहाँ से जा रहा है, यहाँ से ऐसे ऐसे बना रहे हैं, तो यह जो गया उसका नाम क्या रहेगा? इसका नाम जो रहेगा भी, क्या नाम रहेगा? भी रहेगा। अब यहाँ आई जो रहेगा, अब ये नीचे रहेगा, इसके जो नीचे से जाएगा, ध्यान दीजिएगा, नीचे से जब जाएगा तो नीचे जब जाएगा तो यहाँ से आ कर के ऐसे ऐसे जो है नीचे से जा होकर के जाएगा। तो यहाँ नीचे से इस रेखा के जो है नीचे जब रहता है, नीचे से जाता है, तो इसको क्या मानते हैं? पक्षगामी मानते हैं। और ये ऊपर से जब जाता है तो उसको क्या कहते हैं? अग्रगामी कहते हैं। तो यहाँ जो धारा क्या है, नीचे है और वोल्टेज क्या है, ऊपर है। तो जब यहाँ वोल्टेज का मान जो है देखेंगे, वोल्टेज है यहाँ से मूल बिंदु से होकर के जा रहा है और यह जो है कहाँ से होकर जा रहा है, नीचे से होकर के जा रहा है। तो यहाँ पर क्या बोला जाएगा कि यहाँ धारा का, वोल्टेज का मान जो है धारा से क्या है, अधिक है, और धारा जो है वोल्टेज से क्या है, कम है। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कि अग्रगामी और पक्षगामी में क्या अंतर है। बस चित्र में एक बार और समझिएगा, यहाँ आई ऊपर रहेगा और यहाँ आई क्या रहेगा, नीचे रहेगा। ध्यान देना है, यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ नहीं लिखेंगे।
यहाँ नहीं, यहाँ से यहाँ पे लिखेंगे काला वाला जो रेखा गया है उसको आई कहेंगे। आई नीचे रहेगा, भी ऊपर रहेगा, मतलब भी ऊपर से या ऊपर वाला भाग जो देख रहे हैं यहाँ से मूल बिंदु से जाएगा तो यह भी रहेगा, और ये जो काला वाला रेखा जा रहा है वो कौन सी है, आई होगा। तो यहाँ पर और यहाँ जो दोनों चित्र को ध्यान से देखेंगे तो क्या पता चला कि आई का मान यहाँ ऊपर है और यहाँ आई का मान क्या है, नीचे है। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे अग्रगामी और पश्चगामी। तो अब आगे हम लोग समझते हैं। तो अगला जो हम लोग हेडिंग रहेगा प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार कितने होते हैं, तो यहाँ हेडिंग को नोट कर लीजिए, प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार, परिपथ के प्रकार। तो प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार कितने होते हैं, तो यहाँ लिख लेंगे प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार जो हैं निम्न होते हैं। क्रमशः एक दो आप लोग नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पहला का नाम याद रखिएगा, पहला क्या नाम है, पहला, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांचवा और पांचवा के बाद से छठवां और छठवां के बाद से सातवां। तो पांचवा है जिसमें केवल ओमी परिपथ है, लिखेंगे जिसमें, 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 जिसमें केवल, जिसमें केवल ओमी परिपथ है, जिसमें को, जिसमें केवल ओमीय परिपथ है, ओमी परिपथ है, ओमी परिपथ आर, ओमी परिपथ आर जुड़ा हो, जुड़ा हो। पहला का नाम क्या है, के, जिसमें केवल ओमी परिपथ आर जुड़ा हो। दूसरा का नाम है जिसमें केवल, जिसमें केवल, जिसमें केवल धारिता, धारिता सी जुड़ा हो, धारिता क्या है, सी जुड़ा हो। और तीसरे का नाम है जिसमें, जिसमें केवल, केवल प्रेरक तत्व, प्रेरक तत्व यल जुड़ा हो, यल जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला है जिसमें, जिसमें यल सी, जिसमें क्या है, यल, यल जो है आर जुड़ा हो, यल आर जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला है जिसमें, जिसमें सी आर जुड़ा हो, सी आर जुड़ा हो, जिसमें जिसमें यल ए, जिसमें जो है यल सी जुड़ा हो, यल सी जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला जिसमें जिसमें यल सी आर जुड़ा हो, जिसमें क्या है यल सी आर जुड़ा हो। तो इतना परिपथ है। तो इतना परिपथ के बारे में जो है जानकारी रखना है। और इसमें से एक प्रश्न जो है हर साल के पेपर में आता है, जिसमें से एकदम आईएमपी है एल सी आर परिपथ। कौन सा परिपथ? एल सी आर परिपथ क्या होते हैं, उसमें प्रतिबाधा का सूत्र का निगमन कैसे किया जाएगा, तो एक एक का आपको सूत्र का निगमन करके बताया जाएगा और अच्छे से समझाया जाएगा। तो आज की पढ़ाई में अग्रगामी और क्या था, पश्चगामी है। और कल की वीडियो में जो है यह जो है सात प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे। तो कल का वीडियो आप सभी विद्यार्थी देखना मत भूलिएगा, क्योंकि कल का जो है प्रश्न जो रहेगा बहुत ही क्या है महत्वपूर्ण है। तो कल वाला वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। तो आज का वीडियो इतना ही रहेगा, मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।